Hello everyone, this is Kajal Sharma. स्वागत है आप सभी का Kajal Sharma classes YouTube channel में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सोशल स्टडीज़ का lesson plan, जिसका टॉपिक रहेगा इंद्रधनुष का निर्माण कैसे होता है, और जो skill हम डिस्कस करने वाले हैं वो रहेगी उद्दीपक परिवर्तन कौशल। यहाँ पर जो हमारा मेन फोकस है वो टॉपिक पे कम होकर skill पर ज़्यादा रहेगा, क्योंकि जो micro lesson plan है वो किसी skill के ऊपर ही प्रिपेयर किए जाते हैं। मेन फोकस skill पर रहता है कि आप किसी भी टॉपिक को किस skill से पढ़ा रहे हो। तो यहाँ पर जो skill है वो है stimulus variation skill, जिसको हिंदी में उद्दीपक परिवर्तन कौशल बोला जाता है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप समझ लीजिए कि उद्दीपक परिवर्तन कौशल कहते किसको है। उद्दीपक परिवर्तन का मतलब होता है कि आप स्टूडेंट को कोई भी एक तरह से आप बोल सकते हो हिंट देते हो, या फिर कोई भी आपकी एक्टिविटी, आपके मूवमेंट्स होते हैं, उससे स्टूडेंट की एक्टिविटी में क्या चेंजेस आते हैं, क्या परिवर्तन आता है, उसे बोला जाता है stimulus variation skill या फिर उद्दीपक परिवर्तन कौशल। एक एग्जाम्पल आपको देती हूँ, ये एग्जाम्पल मैंने अपनी और वीडियोस में भी दिया है। जैसे मान लीजिए एक क्लासरूम है, यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स बैठे हैं। लेक्चर स्टार्ट होने से पहले बच्चे बहुत ज़्यादा शोर कर रहे हैं क्लासरूम में, यहाँ वहाँ घूम रहे हैं, एक दूसरे के साथ मस्ती मजाक चल रहा है, जैसे होता है अक्सर बच्चों में। तो जैसे ही यहाँ पर क्लासरूम में टीचर की एंट्री हुई, सभी बच्चे एकदम शांत होकर अपनी अपनी सीट्स पर बैठ गए। तो इस तरह का कुछ माहौल रहता है। तो यहाँ पर टीचर के आने से क्या हुआ, टीचर ने यहाँ पर बच्चों को डांटा भी नहीं, बस टीचर की एंट्री होते ही बच्चे समझ गए, उनको एक स्टिमुलस मिल गया, यानी कि एक उनको हिंट मिल गया कि अब टीचर आ गए, अब हमें चुप होकर बैठना है। तो उनके जो रिस्पॉन्स, मतलब जो रिस्पॉन्स है उनके में चेंज हुआ। तो यानी कि टीचर ने उनको एक स्टिमुलस दिया, टीचर के आने से ही उनको एक स्टिमुलस मिल गया और उनके जो बिहेवियर है उसमें चेंज आया। तो इसे कहा जाता है stimulus वेरिएशन या फिर उद्दीपक परिवर्तन कौशल। सो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो तीन कॉलम बनाए जाते हैं जब हम micro lesson plan prepare करते हैं। सबसे पहले आपको पता हो कि stimulus variation skill के घटक कौन-कौन से होते हैं, कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ही जो टीचर है उनकी स्टेटमेंट रहेगी, एक्टिविटी रहेगी टीचर और स्टूडेंट दोनों की। तो स्टार्ट करते हैं। पहली स्टेटमेंट है छात्राध्यापिका की, आज हम इंद्रधनुष के निर्माण के बारे में अध्ययन करेंगे। क्या आपने इंद्रधनुष देखा है? बच्चे बोलेंगे हाँ देखा है। तो आपने यहाँ पर किसका यूज़ किया, किस कंपोनेंट का, किस घटक का यूज़ किया? भाव केंद्रण, यानी कि आपने बच्चों के भाव को एक सेंटर, सेंटराइजेशन दिया, आप एक कॉन्सेप्ट पर ले आए बच्चों को, बच्चे इमेजिनेशन में पहुंच गए, उनके भाव का केंद्रण हुआ। और यहाँ पर एक और कंपोनेंट है प्रस्तावित कथन का प्रयोग, यानी कि आपने एक इंट्रोडक्टरी लाइन बोली है, तो इसको बोला जाता है प्रस्तावित कथन का प्रयोग।
फिर आती है टीचर की स्टेटमेंट। क्या कोई बता सकता है कि इंद्रधनुष की आकृति कैसी होती है? बच्चे नहीं बता पाते, इतना ध्यान नहीं होता, या फिर कुछ विद्यार्थी बता भी देंगे, ये ज़रूरी नहीं है। फिर छात्राध्यापिका पूछती है कि इंद्रधनुष एक धनुष की तरह होता है। छात्राध्यापिका यहाँ पर बच्चों को बता रही है श्याम पट पर चित्र बनाते हुए, यानी कि ब्लैक बोर्ड पर चित्र भी बना रही है कि इंद्रधनुष की ऐसी शेप होती है। क्लियर? और यहाँ पर किस कंपोनेंट का यूज़ किया? यहाँ पर दृश्य श्रव्य बदलाव, यानी कि जब छात्राध्यापिका बताती हैं तो चित्र भी बनाती है, तो यहाँ पर या जो श्रव्य है यानी कि बच्चे सुनते सुनते ब्लैक बोर्ड पर देखने लगते हैं, तो यहाँ पर किसका कंपोनेंट का यूज़ किया है? दृश्य श्रव्य बदलाव कंपोनेंट का यूज़ किया गया है। फिर आता है यहाँ पर छात्राध्यापिका अगली स्टेटमेंट बोलती हैं कि आपने प्रकाश के डिस्पर्शन के नियम को पढ़ा ही होगा। जब प्रकाश की किरण एक समपार्श्व में से गुजरती है तो यह कई रंगों में बंट जाती है। कोई बच्चा मुझे बताएगा ये रंग कौन-कौन से होते हैं? यानी कि यहाँ तक तो छात्राध्यापिका ने बच्चों को एक्सप्लेन किया और लास्ट में फिर क्वेश्चन पूछती हैं कि कोई मुझे बताएगा कि ये रंग कौन-कौन से होते हैं। तो बच्चे यहाँ पर बता देते हैं कि हरा, नीला, बैंगनी, यानी बता देते हैं कि कौन-कौन से रंग होते हैं। नेक्स्ट किस कंपोनेंट का यूज़ किया यहाँ पर? गतिशीलता, यानी कि आप अपने जो lesson plan है या फिर अपने कॉन्सेप्ट को एक गतिशीलता प्रोवाइड कर रहे हो। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट आती है, बहुत अच्छा, आप मुझे बताइए कि वाष्प वायुमंडल में कैसे बनते हैं। तो यहाँ पर बच्चे बताते हैं कि वायुमंडल में धूल के कण होते हैं, जलवाष्प इन पर बैठ जाते हैं और इस प्रकार वाष्प वायुमंडल में बनते रहते हैं। तो बच्चों ने बता दिया। तो यहाँ पर किस कंपोनेंट का यूज़ हुआ है? अंतःक्रिया की शैलियों में परिवर्तन, यानी कि इंटरेक्शन की जो स्टाइल है वो चेंज हो गई। या पहले छात्राध्यापिका खुद बोल रही थी और बच्चों को सिर्फ सुन रही थी, लेकिन यहाँ पर बच्चे भी बोल रहे हैं, तो यहाँ पर जो इंटरेक्शन है उस स्टाइल में चेंज हुआ है। मैं यहाँ पर दोबारा बता रही हूँ कि आपको कंपोनेंट का पहले से ही पता हो कि हम stimulus variation skill कर रहे हैं, उद्दीपक परिवर्तन कौशल कर रहे हैं, इसके कौन-कौन से घटक होते हैं। अगर आपको ये पता रहेगा तो आप अपने आप स्टेटमेंट अपने आप छात्राध्यापिका और विद्यार्थी क्रियाओं में ऐड कर सकते हो स्टेटमेंट्स को, लेकिन आपको कंपोनेंट्स का पता हो कि किस स्किल के कौन से कंपोनेंट होते हैं। फिर अगला आता है, क्या आप हमेशा वर्षा के बाद इंद्रधनुष देखते हो? छात्राध्यापिका प्रश्न कर रही है कि भाई बताइए आप हमेशा इंद्रधनुष देखते हैं? तो बच्चे बताते हैं नहीं, वर्षा के बाद हमेशा इंद्रधनुष नहीं दिखाई देता। अब जरूरी नहीं है ना कि हर बार बारिश के बाद आपको जो है रेनबो दिखाई दे। नेक्स्ट है, वर्षा के बाद हमें हमेशा इंद्रधनुष क्यों नहीं दिखाई देता, अब ये भी बताओ। तो यहाँ बच्चे बताते हैं कि इंद्रधनुष का निर्माण वायुमंडल में जलवाष्पों के होने पर निर्भर करता है। बच्चों को इतनी नॉलेज इसलिए है क्योंकि बच्चे ऑलरेडी ये कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं अपनी टीचर से।
यहाँ पर ध्यान केंद्रण कंपोनेंट का यूज़ किया है, यानी जो छात्र छात्रों का ध्यान है, विद्यार्थियों का ध्यान दोबारा से सेंटराइजेशन किया गया है। नेक्स्ट है, जब यहाँ पर विद्यार्थी बता रहे हैं या फिर छात्र अध्यापिका बताएँ, उनके स्वर में उतार चढ़ाव आता है, यानी कि जब वो बताते हैं तो बताने का जो स्टाइल होता है, जिस वे से वो बता रहे हैं, जो उनके वॉल्यूम है उसमें जो है उतार चढ़ाव आता है। नेक्स्ट है, यहाँ पर जो है छात्राध्यापिका बताती हैं कि वायुमंडल में वाष्पों का निर्माण और सूर्य की किरणों का महत्वपूर्ण कोण से होकर गुजरना ही इंद्रधनुष के निर्माण का कारण होते हैं। यहाँ पर छात्राध्यापिका बताती हैं, विद्यार्थी सुनते हैं और विद्यार्थियों की सक्रिय भागीदारी, यानी कि विद्यार्थियों की भी पूरी एक्टिव रोल है कॉन्सेप्ट को समझने में एंड डिस्कशन में। फिर यहाँ पर आपको लास्ट में ऑब्जर्वेशन टेबल बनानी होती है कि आपने किस कंपोनेंट का कितने अच्छे से यूज़ किया है। जो प्यूपिल टीचर के सुपरवाइज़र है उनको रेटिंग देते हैं उसी अकॉर्डिंग। मान लीजिए आपने दृश्य श्रव्य बदलाव का बहुत अच्छा यूज़ किया है टीचिंग करते टाइम, इस कंपोनेंट का बहुत अच्छा यूज़ किया है तो आपको फाइव रेटिंग मिली, यानी कि एक्सीलेंट या फिर वेरी गुड रेटिंग मिली। मान लीजिए आपने प्रस्तावित कथनों का प्रयोग, यानी कि आपने इंट्रोडक्शन स्टेटमेंट का यूज़ बहुत अच्छा नहीं किया है तो आपको मतलब कम रेटिंग भी मिल सकती है। तो इस तरह से ऑब्जर्वेशन टेबल प्रिपेयर की जाती है। सो, ये था lesson plan stimulus variation skill का, या जिसको हम उदाहरण दृष्टांत कौशल भी कहते हैं। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।